में कैबिनेट में होगा फैसला, जो कि शिक्षा विभाग में मल्टी टास्क वर्कर्स की रहने वाली हैं और पीडब्ल्यूडी में भी मल्टी टास्क वर्कर्स की रहने वाली हैं। और आपको बता दिया जाए यहाँ पे साठ हज़ार से अधिक वैकेंसीज हिमाचल प्रदेश में खाली पड़ी हैं और कहा जा रहा है कि जो ज़रूरत होगी उसके हिसाब से भरी जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। आपको यहाँ पे बता दिया जाए सरकार में सरकारी स्कूलों में आठ आठ हज़ार part time multi task workers रखे जाने हैं और इसके लिए संबंधित पक्षों से चर्चा चल रही है। कैबिनेट में आगामी बैठक में इस बारे में फैसला लिया जाएगा। जैसे कि आपको पिछली वीडियो में भी अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पे बताया जा रहा है कि गोविंद सिंह ठाकुर शिक्षा मंत्री हिमाचल प्रदेश जी के द्वारा यह बताया गया है कि जल्द वैकेंसी को स्टार्ट कर दिया जाएगा। और पीडब्ल्यूडी में भी आप देख सकते हैं पाँच हज़ार वैकेंसीज को भरा जाना है। यहाँ पे मल्टी टास्क वर्कर्स भर्ती करने के लिए पॉलिसी का ड्राफ्ट तैयार है और अब इसे कैबिनेट में पेश किया जाएगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या रहने वाला है। आपको यहाँ बता दिया जाए तो टोटल यहाँ पे तेरह हज़ार वैकेंसीज रहेंगी, जैसा कि आठ हज़ार ये और पाँच हज़ार ये। और यहाँ पे बता दिया जाए जो शिक्षा विभाग है उससे रिलेटेड पॉलिसी यहाँ पे बन चुकी है। जैसा कि हमने पहले भी देखा था, इससे रिलेटेड एटीन रूल के अंडर वैकेंसीज को भरा जा रहा था, लेकिन उसके अगेंस्ट बहुत सारे केस आने के कारण मुख्यमंत्री के विशेषाधिकार के जो केस आए थे बहुत सारे, तो वहाँ पर ये किया गया था कि मल्टी टास्क वर्कर्स की भर्ती को सरकार ने जो रूल एटीन के तहत करनी थी उसे वापस ले लिया था केस। तो यहाँ पे बहुत सारे केस आ रहे थे। और नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं रूल एटीन के सरकार ने हाई कोर्ट में ही कहा था कि रूल एटीन के प्रावधानों को सेवन में जोड़ देना चाहिए। तो यहाँ पे ये पॉलिसी में संशोधन की ज़रूरत है और यहाँ पे ये सब बताया जा रहा है कि पॉलिसी में संशोधन करने के बाद कैबिनेट में इसे पेश किया जाएगा। और मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने मंडी में कहा था कि मल्टी टास्क वर्कर्स की भर्ती जल्द शुरू हो जाएगी, इसके लिए सभी पक्षों से चर्चा अभी चल रही है और अब कैबिनेट में ही ये संशोधन होगा। तो इससे रिलेटेड जो संशोधन होगा वो कैबिनेट में होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि नेक्स्ट यहाँ पे अपडेट रहने वाली है पीडब्ल्यूडी में पाँच हज़ार वैकेंसीज़ की। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पर मल्टी टास्क वर्कर्स पाँच हज़ार रखे जाने हैं, लेकिन अभी पॉलिसी अभी तक नहीं बनी है। इस ड्राफ्ट पर क्रमिक और वित्त विभाग से राय ली गई है, लेकिन नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर कुछ सुझाव कैबिनेट ने पहले ही इन्हें दे दिए हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि वित्त विभाग ने इन भर्तियों को जल शक्ति की पैरा वर्कर्स पॉलिसी के तहत करने का सुझाव दिया है। पीडब्ल्यूडी इस पर कितना सहमत है तो ये तो जब नेक्स्ट पॉलिसी आएगी तभी पता चलेगा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि वित्त विभाग ने इस भर्तियों के लिए जल शक्ति की पैरा वर्कर्स पॉलिसी को यहाँ पे अपनाने की बात करी है, तो पीडब्ल्यूडी के लिए ये पॉलिसी को अपनाया जाएगा। तो ये अपडेट है। जैसे ही इसके रिगार्डिंगली कोई New Update आएगी तो आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दिया जाएगा। तो चलिए अब अब हम जानेंगे साठ हज़ार वैकेंसीज कौन कौन सी हैं। और नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट रहने वाला है सरकारी कार्यालयों में रिक्त पड़े साठ हज़ार से अधिक पद खाली। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए तो इतने सारे यहाँ पे वैकेंसीज हैं जो कि लोग सेवा दे रहे हैं और यहाँ पे इतने सारे ए से लेकर के डी कैटेगरी तक वैकेंसीज खाली हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे तो सरकारी कार्यालयों में सरकारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में वन पॉइंट एटी वन लाख नियमित कर्मचारी हैं, अनुबंधन कर्मचारी ट्वेंटी हज़ार हैं और अधिक अंशकालीन यहाँ पे चार हज़ार कर्मचारी रहने वाले हैं, लगभग चार हज़ार विद्या उपासक हैं, पैट हैं, स्वयंसेवी व पैरा शिक्षक हैं, सात हज़ार सात सौ साठ दैनिक भोगी हैं। स्थानीय निकायों में सेवारत अट्ठाईस सौ कर्मचारियों के अतिरिक्त लगभग बत्तीस हज़ार कर्मचारी सार्वजनिक उपक्रमों में सेवाएं दे रहे हैं। इसके बावजूद आपको बता दिया जाए, प्रथम श्रेणी में चार हज़ार दो सौ आठ और द्वितीय श्रेणी में सात सौ उनचास और तृतीय श्रेणी में तैंतालीस हज़ार चार सौ बारह और चतुर्थ श्रेणी में लगभग पौने पंद्रह हज़ार पद खाली पड़े हैं। सत्ता के अंतिम साल में सरकार के सामने रिक्त पदों को भरने की काफ़ी बड़ी चुनौती है, लेकिन यहाँ पे बता दिया जाए जितनी भी वैकेंसीज को भरने का प्रयास किया गया है वो अधिकांश मामले यहाँ पे अदालतों में चले गए हैं। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ज़रूरत पदों को भरने के लिए प्रयास कर रही है। कृषि मंत्री वीरेंद्र कंवर जी ने बताया यहाँ पे कि हम प्रयास कर रहे हैं इन जो भी ज़रूरत पोस्टें रहेंगी उनको भरने का। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो नई पंचायतें बनाई गई थी उनके लिए जो स्टाफ मुहैया करवाना था तो उसको भरने की तैयारी स्टार्ट कर दी गई है। और जो पुरानी पंचायतों के सचिवों की जो परीक्षा हुई थी उनका रिज़ल्ट जल्द ही घोषित कर दिया जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे ये सब अपडेट है कि कामकाज प्रभावित नहीं होना चाहिए, इसलिए ज़रूरत के पोस्टों को भरा जाएगा। तो यहाँ पे ये सब बताया जा रहा है कि बहुत सारी वैकेंसीज खाली हैं। अगर हम बात करें तो लगभग साठ हज़ार ये वैकेंसीज खाली हैं जो कि जल्द ही भरने का प्रयास किया जाएगा, जो भी ज़रूरत के अकॉर्डिंगली भरी जाएंगी। तो इनके रिगार्डिंगली जैसे ही कोई ऑफिशियल प्रेस नोट जारी होगा या इनके रिगार्डिंगली कोई ऑफिशियल न्यूज़ होगी जो कि इम्पोर्टेंट हो आपके लिए, तो उसको वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। आप चैनल को शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करना मत भूलिएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, उसे भी ज्वाइन करना मत भूलिएगा। अभी।